सरकार कहती है बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ ऐसी एक बेटी हमारे साथ है जो सब्जी बेचने के साथ अपनी पढ़ाई भी कर रही है आप देखे कोविड महामारी और लॉग डाउन ने अच्छे अच्छो को तोड़ दिया लेकिन इन मासूम आखों के सपने अब भी पहले की तरह बुलंद है तभी तो चेहरे पर मास्क लगा कर ये सड़क किनारे ना सिर्फ सब्जियां बेच रहे हैं बल्कि इस दोरान अपनी पढ़ाई भी पूरी करने की कोशिश में लगे हुए है रोशन कुमार एक सरकारी स्कूल में साथवी क्लास के चात्र हैं ये दो भाई है छोटा भाई पाचवी क्लास में पढ़ाई करता है ओनलाइन पढ़ाई के लिए दोनों के पास बस एक स्मार्टफोन है इसलिए बहुत ही मुश्किल से ओनलाइन क्लास कर पाते हैं अब सब्जी के दुकान पर काम करने के साथ साथ वक्त निकाल कर पढ़ाई भी कर रही है। सब्जी की दुकान पर रिया अपनी पढ़ाई भी करती है। यहां पर सब्जी दुकान है तो यहां पर पढ़ाई भी करती हो और सब्जी दुकान में ही क्यों पढ़ाई करती हो आप। क्योंकि घर में जल्दी को टाम नहीं मिलता है इसलिए। तो यहां पर जब सब्जी बेशते हो आप तो कस्टमर भी कई तरह के आते हैं। सब्जी भी देते हो। देते हैं हम सब्जी भी। तो पढ़ाई आप कर रहे हैं यहां पर तो क्या बनना चाहते हैं बढ़ा होकर। पढ़ा होकर। टेलर। यह टेलर बनना चाहते हैं यानि कहा जा सकता है कि फैसन डिजाइनिंग में इनका बड़ा स्कोप है और उसमें जाना चाहते हैं। त्रिया के पिता जी बताते हैं कि लॉकडाउन के दौरान चत्रा में परिवार का पुराना कारोबार चौपट हो गया। उसके बाद भरण पोशन के लिए राची आ गए और सबजी बेचने का काम कर रहे हैं। भारत के पहले राष्ट्रकती राजेंद्र प्रशाध हो या देश के पुर्व प्रधाम मंत्री लाल बहादिर शास्त्री सभी ने चुनौतियों के साथ वच्वन में अपनी पढ़ाई की है। अब ऐसी ही विप्रीत परिश्थीतियों के साथ आज के कई बच्चे पढ़ाई कर रही हैं और अपने सपनों को पूरा करने में लगे हुए हैं। क्योंकि बढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया।